नमस्कार, स्वागत आपका इंडिया की बात में मैं आविसार शर्मा मेरे साथ हैं भाशा और उर्मिलेश और आज आपके सामने तीन मुद्दे लेकर आ रहे हैं आखिर विशेश संसस सत्र को लेकर इतना रहिस क्यों? और अगर सुनिया गांधी ने प्रधान मंत्री मोदी से सवाल कर दिया तो उन पर ऐसा वाहिया थमला बीजेपी का मुद्दा नंबर दो जो हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं कि मोदी सरकार ने अपने प्रचार तंत्र के जरिये इंडिया बनाम भारत को लेकर एक शिगूफा छोड़ दिया मुद्दा क्या है? सियासत क्या है? और तीसरा मुद्दा एरिटर्स गिल्ड ओफ इंडिया की एक फाक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट जाती है मनिपूर उन पर एफायार दर्ज हो जाती है पत्रकारिता से आखिर बीजेपी को क्या अलर्जी है? मगर शुरुवात हम करना चाहेंगे संसद के विशेश सत्र वाली रिपोर्ट से आप जानते हैं कि पांच दिन का संसद का विशेश सत्र बुलाया जा रहा है इस बात को लेकर रहस से है कि भाई किसलिए बुलाया गया है? और जब सोनिया गांधी नौ सवाल पूछती हैं प्रधान मंत्री से और ये कहतीं कि इस पर चर्चा होनी चाहिए तो उन पर प्रचार हमला जो है शुरू कर देता है भाजपा का दो-दो मंत्री सामने उभर कर आ जाते हैं जोशी और प्यूश गोयल की सुनिया गांधी राजनीती कर रही है अरे भाई सांसद राजनीती नहीं करेगा तो क्या करेगा? क्या है समुद्दे का पंच? शुरूआत करना चाहेंगे उर्मिलेश से भारत की संसत का कोई ऐसा स्पेशल सेशन आज तक नहीं हुआ आज़ादी के बाद जिसमें एजेंडा पहले से तै नहीं किया गया इसलिए ये कहना कि ये बड़ा नॉर्मल है ये बेतुकी बात है और सोरिया गांदी के जो सवालात हैं वो बहुत वैलिड हैं बहुत जनुविन है भाशा क्या है समुद्दे का पंच? अभी सारे एक बात साफ है कि एजेंडा तो बहुत साफ है इसका ऐसा नहीं है कि एजेंडा इसका साफ नहीं है एजेंडा शुरू होता है मोदी जी से और खतम होता है मोदी जी से मोदी जी का गुरगान G20 के बाद जिस तरह का भविद्दिव आयोजन उसके आगे वहवाही और विपक्ष को आड़े हातों लेने की पूरी की पूरी रणीती है इस सत्र की अभी सार क्या है आपका पंच इ इस मुद्धे पर मेरा पंच ये है भाषा कि देखिए भारती जनता पाटी खुलियाम कहरी है कि कोई ऐसी नजीर नहीं है कोई ऐसी मिसाल नहीं है कि एजिंडा पहले से तैय नहीं होता है हमारे सामने धेरो मिसाल है भाषपा खुलियाम जूट इसलिए बोलती है क्योंकि जाहिर सी बात है तत्यों पर मीडिया उन्हें कटगरे में नहीं रखती है और उपर से सुनिया गांधी पर इस कदर हमला करना जो अपने आप में बहुत शर्नाक है भाषा हम जानते है कि ये संगोल युग का भारत है और जाहिर सी बात है संगोल युग में हर चीज महराज जाहिए कि तो जाहिर सी बात है उन पर हमला होगा जी और इसमें देखे इसी लिए इस तरह का हमला सोनिया गांधी जी पर हुआ सोनिया गांधी ने जो पत्र लिखा नौब बिंदू जो उठाए आप उससे सहमती जाहिर कर सकते हैं लेकिन यहां तो वो विपक्ष को देखना तक नहीं चाहते उसकी जो गरिमा मय उपस्थिती भारती लोकतंत्र की शान रही है उसको आप निस तरह से संसत्र बूत करना राजा चाहते हैं कि उनका गुडगान हो उनका गुडगान तमाम सांसत करें और हमें यह भी याद रखना चाहिए अभिसार हो सकता है कुछ ऑचक घोषणाएं कर सकें क्योंकि मोदी जी 2014 से लेकर 2023 तक बिना अपनी ही सरकार के मंत्रियों को बुलाएं इस तरह की घोषणा आदी त्यादी जिस पर चर्चा करवाई जारी है अदी कोई सामवैधानिक संकट होता है उसकी मैं आपको दो मिसाल देना चाहूँगा अनुच्छे 356 के प्रावधान के तहत हर्याना में राष्ट्रपती शासन की मंजूरी के लिए तीन जून 1991 से दो दूनों के लिए विशेश सत्र हुआ था और उसी तरह से तमिलाड और नगालैंड में राष्ट्रपती के विस्तार के लिए 1977 में तो हमारे सामने बहुत स्पेसिफिक संजीदा मिसाल है मेरी ख्याल से ये अप्रत्याशित होगा जहां एक व्यक्ति के महिमा मंदन के लिए आप विशेश सत्र बुला रहे हैं देखे पहली बात तो यह है कि भारत सरकार के जितने प्रमुख लोग है खास कर पार्लामेंटरी अफेर्स मिनिस्टर या दूसरे और स्पोक्स परसन उनको मैं लगातार सुन रहा हूं कि नहीं साम अगर पहले से नहीं एजंडा हमने तैक किया है तो इसमें कौन सी बड़ी हैं लेकिन पार्लामेंट को दर्शक दिर्गा से देखने या प्रेस दिर्गा से देखने का मेरा भी अनुबाव है और 40 वर्षों की अपनी पत्रकारिता के करियर में 38 साल मैंने विधान मंडलों और पार्लामेंट को कवर किया है टोटल ऑफिसियल रिकार्ड के हिसाब से 38 supporters of assemblies and parliament अच्छा विधान सभाहों में भी ऐसा कभी नहीं हुआ मेरे कि कभी नहीं हुआ और मैं भारत की दो विधान सभाहें कबर कर चुका हूँ पंजाब और बिहार दो और मैं समयता हूँ कि दो अब्रोथ मतार्याग ना तो विधान मंडलों में कभी ऐसा हुआ कि एज membr नहीं बताएंगे लेकिन संसत सत्र बुलाएंगे कमाल का है और देखे इस पर बड़ा मज़दार है क्यों कहना चाहते है कि जो हमारी इच्छा है उर्मिले जी यहां पर मुदी जी का कहना है कि अब नया लोकतंत्र है संगोल यूग है तो हमारी इच्छा है हम आप जब वहां पहुचेंगे तो हो सकता है उस तारीक को मिले कि क्या किस चीश पर आप चर्चा कर और यह भूल जा रहे हैं कि यह संसत उनके पैसे से नहीं चल रही है यह संसत हम तमाल लोकों के हर भारती नागरिक का पैसा लगा है और उसकी जवाब देए हैं हमारे प्रती है देखो भा भाषा आपसे पूछना चाहता हूं सोनिया गांधी ने नो जो सवाल किये हैं वो बहुत सटीक सवाल हैं देश की सुरक्षा को लेकर ब्रश्टाचार को लेकर महंगाई को लेकर बेरोजगारी को लेकर बहुत सटीक सवाल है आपने देखा भाषा उसके बाद क्या होता है भाजपा एक अश्लील प्रचार चलाने लगता है, एक ट्वीट करता है कि सोनिया गांधी का जो क्राउन है, मुकुट है वो राहूल को जाएगा, प्रियंका को जाएगा, आपको ये भी याद होगा, पिछले ही हफते बीजेपी ने एक बहुत ही वाहियाद प्रचार रिष् सवाल यहां बहुत साफ है कि सोनिया गांधी पर जो हमला है, वह यह बता रहा है कि उनको नौ सवाल, जिसमें मनिपूर, सुलकता हुआ मनिपूर भी है, अडानी जी का प्रष्टाचार भी है, कैक की रिपोर्ट भी है, सारी चीजें हैं जो देश देख रहा है, अभी सारी यह बहुत साफ है कि सोनिया गांधी के सवालों का जवाब देकर और काईदे से देश को बताके कि भाई आप देश का पैसा इन पांच दिनों पे किस मुद्धे पे खर्च करना चाह रहे हैं, आप मामला डाइवर्ट कर रहे हैं, तो पूरी कोशिश अभिसार जो दिखाई कि सेकरेटरी जनरल ने, उन्होंने भी कहा था, यह जो सिकरिसी है, यह जिस तरह से रहस्य बनाए हुdon यह यह लोगसभा की मर्यादाओं के खिलाप। वह भाहिकई से समझते हैं तो जब इस तरह के व्यक्ति कह रहा है लेकिन जो लोग पर्लामेंट में जिनका अनभौ बहुत कम सालों का ए बहुत कम सालों का है वो ये दलिल दे रहा है कि नहीं साब हम तो ऐसा कर सकते हैं कैसे आप कर सकते हैं और दूसरी बात जो आपने गांधी पर तो कम लेकिन नहरू गांधी परिवार पर तरह तरह की बातें जो आज कल वाटसाप इनुस्ट्री में आ गई हैं ये पहले से चलती रही हैं अब मेरा ये सवाल है कि भाई बाहन के रिष्टों पर जिस तरह की आमीन टिपणियां आ रही हैं ये कौन सा सनातिरी ध जाता है कि देश का नाम बदला जा रहा है अब जो है देश इंडिया नहीं भारत रहेगा अब बात वहां तक सीमित नहीं थी पूरा एक प्रचारतन सिर्फ मीडिया ही नहीं वेरेंद्र सेवाक साइना नेवाल अमिताब बच्चन सभी सामने आ जातें कंगना रनावत और सिर्फिस लिए कि विपक्ष के गटबंधन का नाम अब तुम इंडिया को गाली देंगे तो इसके पीछे की सोच क्या है और क्या इस खबर का पंच शुरुबात करना चाहेँगे भाशा से अभिसार मुझे बहुत साफ दिखाई दे रहा है कि चुनावी वेतरनी पार करने के लिए यह भाजपा का एजंडा है इंडिया बनाम भारत की एक जूटी लड़ाई पेश करके सारे देश को उसी में जोग देना और उस बहाने एक जूट जूटा इतिहास सब के उपर थोग देना कि इंडिया दरसल अंग्रेजों का दिया हुआ है जबकि यह सो फीसी दी गलत है यह ग्रीक ओरिजन है इसका और जूट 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 यानि चुनाव में जीत को सुनिश्चित करना अभिसार क्या है इस पर आपका पंच इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि इस सरकार कहीं न कहीं पानी में कंकड फेक रही है जिसे हम अंग्रेजी में टेस्टिंग दे वाटर कहते हैं और सांस्कृतिक राष्टवाद पर एक बहस चाहती है एक तरफ खड़ा कर दो विपक्ष को कि देखो यह तो अंग्रेज क की घुलामी के विरासत को ड्हो रहे हैं और एक तरफ हम हैं जो असली हिंदू असली भारती असली सांस्कृतिक राष्टवाद के हमायती हैं मुद्दा वह उसकी लावा कुछ नहीं और मिलेजी क्या है मुद्दे का पंच मैं तो समस्ताओं कि इंडिया एलाइंस इसका एक कारण है जो विपक्ष ने बनाया हाला कि उसका नाम इंडिया पर नहीं है उसका नाम तो लंबा चवड़ा है जो उसका शार्ट फॉर्म है और दूसरा जो कारण है वो मोहन भागवत जी कुछ दिन पहले गवाटी गए थ उन्होंने जो नसीहत दी है कि भाई भारत शब्द यूज किया जाना चाहिए और कोई नहीं तो मुझे लगता है ये दो कारण है भाशा आपने देखा इनको मौका मिल गया जस्ट बिकॉज आज की तारीख में मतलब देखिए आप हिंदू मुसलिम में बटवारा बात की ऑनकी ज़ा है वर अनकी डिक्षनरी ँवने लौन्हां देखिए और मीडिया तमाम कार्करम चला दिये कि स्थाँ इंडिया जो है वह नकारातमकता है और यह ऄगता इस सारे लोग भूल गया और जितनी योजना है जितनी बड़ी इोजना है स्टैंड अप इंडिया से लेकर सारी चीजें सारी चीजें अंगिनत मोधी जी का भाशन खूब चल रहा है जिसमें इंडिया इंडिया दस बार वो बोलते रहे हैं तो ये जो तमाशा है बेसिकली ये तमाशा इसलिए है क्योंकि वो जूट और इतिहास का जूट सबसे बड़ा जूट आप सोचें ना कि ये ग्रीक स्कॉलर का दिया हुआ नाम है जिसके बारे में पता चलता है कि कब से कब तक और आप कहते हैं अंग्रेजों ने दिया हुआ है मैं तो पुछना चाहरे थी कि अगर अंग्रेजों का दिया हुआ था तो आपको इतने साल में नहीं याद आया जब आप अपनी तमाम योजनाओं को ला रहे थे और दूसरी बात अभी सार जो आपने कहा कि राष्टवाद जो एक छदम राष्टवाद पैदा कर रहे है हिंदी, हिंदू, हिंदुस्तान के तौर पे बढ़ रहे हैं अरे बाकी राजी भी है भारत में जहां पर हिंदी नहीं बोली जाती मोदी जहां पर बहुत बड़े पैमाने पे लोग रहते हैं आप उनको भूल जाएंगे वो लोग इंडिया को नहीं कहें के भारत कहेंगे अभिसार एक चीज आखरी इसमें जिस तरह से राष्टपती के पैड से इंविटेशन गया जी ट्वेंटी का प्रेसिडेंट ऑफ भारत एसियान में मोदी जी गए प्राइम मिनिस्टर ऑफ भारत इस शेमफुल ये संगोल यूग नहीं है अभी तक मोदी जी अभ्राइब कि इस भारत इस शेमफुल जी कोशिए इस अचले इसमेफुल ये सलिए तो ये नहीं है ये जी क्या जी जी देखे जी आखिएव दो बातने हो सकती हैं कि एक तो इनको ये मालुम है कि पूरे इंटायर धुक्षन भारत में और नार्थिस्ट में भी ये मुद दा क्लिक नहीं करेगा अगर आप प्रेग्मेटिक पालिटिक्स के बारे में पूछ रहें तो मैं तेरोटिकल पर नहीं जा रहा हूं तो यह बिलकुल क्लिक नहीं करने वाला है और वैसे भी साउथ में इनकी लुटिया डूप चुकी है एक ही इनके पास ही स्टेट था है अब रही बात मद्दे भारत की सबसे जो ज्यादा जटिल प्रश्ण है वो मद्दे भारत का है वो कौन-कौन मद्दे प्रदेश और आपका च्छतिसगर्ड महाराष्ट ये बात पूर्ण है अब इसमें देखना होगा है कि कहा कैसी इस्टितियां बनती है जहां तक उत भारत और इंडिया के कांटेक्स्ट में मैं एक महत्मौन बात जिरूर करना चाहूंगा अगर इस कार्ड़ पर भारत के राश्टपती लिखा गया होता कि भारत के राश्टपती आमंतित करते हैं डिनर के लिए मुझे कोई दिक्कत नहीं और दरसल पहले यही होता रहा है म मैं सेम भी invitation पाया हूँ कई बार प्रदान मंत्री की और से राष्टपती की और से और इसमें यही दर्ज होता था President of India invites you for dinner एक और कार्ड के ठीक पिछे होता था भारत के प्रदान मंत्री या भारत के राष्टपती आपको अमत्री यही सिस्टम था लेकिन President of भारत के से हो सकता है President of India होगा तो मुझे लगता है कि यह जानबुश कर एक जिद्ध है कि हम यह करेंगे ताकि आप कुछ बोने और जिद्ध तो हर जगा दिखाई दे रही है ना वो जिद्ध दिखाई देती है हमको जब विपक्ष सिधा सवाल पूछता है कि नाम भारत में भी दिखाई दे रही है हर जगा जिद्ध दिखाई दे रही है और वो जिद्ध दिखाई दे रही है मेरे तीसरे मुद्ध में दोस्तों Editors Guild of India मनिपूर जाता है मनिपूर में क्या हाला थे संगर्श चलरे है सब जानते है आप ये भी जानते हैं जब वो विडियो सामने उभर कर आया था जिसमें दो औरत को जो निर्वस्त रुखुमाया गया था उनके साथ बलातकार किया गया था उनके परिवार के दो मर्दों को मौत के घाट उतारा गया था तब खुद बेरियन सिंग ने कहा था कि ये तो सिर्फ एक मामला सामने आया है ऐसे सेंकडों मामले हैं या दर्जनों मामले हैं अब एरिटर्स गिल्ड ओफ इंडिया की सिर्फ फाक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट आती है और ये लोग F.I.R कर देते हैं क्या ऐलर्जी है भाजपा को पत्रकारिता से क्या इस खबर का पंच बताएंगे और मिलेश देखे मैं समझता हूं कि इनको वाकई मीडिया से पत्रकारों से पत्रकारिता से ऐलर्जी है अगर वो जेल्मिन हो, अगर वो किसी पार्टी के प्रती, किसी विचारधारा के प्रती, वाकई ही committed न हो, जैसा यह लोग मेडिया चाहते हैं वैसा न हो, तो ये जो कर रहे हैं, जिस तरह से इनोंने हमले किये हैं, जिस तरह से F.I.R. कराए हैं, उसके पीछे यही कानी है भाशा क्या है समद्दे का पांच? मनिपूर जलता रहे कोई दिक्कत नहीं लेकिन मनिपूर जलता हुआ किसी को दिखाई ना दे सारी कोशिश ये है अभिसार क्या है इस पर आपका पंच? इस मुद्दे पर मेरा पंच ये है कि भारती ये जनता पार्टी जवाब देही से बचती है इने कोई भी जवाब देह नहीं बना सकता और सबसे शॉकिंग बात वो जो एफायार दर्श की गई ये तो शुक्रे सुप्रीम कोर्ट से निराहत मिल गई किसी ने वो मुद्दा तक नहीं उठाया इस देश का मीडिया हकीकत से कितना जुदा हो चुका है भाशा सीमा मुस्तफा, संजे कपूर, भारत भूशन और सीमा गुहा इन लोग के खिलाब जो है फायार दर्श किया गया अच्छा ये लोग कोई ग्राउंड रिपोर्टर्स नहीं थे ये लोग फैक्ट फाइंडिंग एक रिपोर्ट करने गये थे एक ऐसे मुद्दे को लेकर जिसको लेकर भाचपा लगातार बचती रहती है प्रधान मंतरी ने आपको भी याद है कि लोग सभा में किस अंदाज में उमुद्दा उठाया था मतलब ये तो कल्पना से भी विचित्र है कि आप फायार दर्श करते हैं अपनी घलती मानने के बजाए और देखें ये जो रिपोर्ट है जिन लोगों ने भी रिपोर्ट देखिये नहीं देखिये तो पढ़ना चाहिए उनको यह रिपोर्ट यह बताने के लिए नहीं है कि वहाँ पर हिंसा चल रही है कैसे हिंसा है कौन हिंसा कर रहा है यह रिपोर्ट बहुत exclusive रिपोर्ट है अभी सार जो यह बताती है कि वहां का मीडिया कितना बायस है और इस बारे में सीमा मुस्तफा जो एडिटर्स गिल्ड की प्रेसिडेंट है उनका कहना है कि 12 जून से उसके बाद से लेकर अभी तक एडिटर्स गिल्ड को इतनी शिकायत कि वहां का मीडिया है वह सही धंग से खबरे नहीं दिका रहा है यह इसलिए बहुत एहम है क्योंकि यह मेडिया की स्थिती पर रिपोर्ट है उस मीडिया पर जो मनीपूर का मीडिया है वह मनीपूर का मीडिया किस तरह से dominant caste के dominant section के पक्ष में है और कुकी का वहां representation नहीं है और ध्यान दीजिए अभिसार यह लोग अपने आप नहीं गए थे एडिटर्स गिल्ड का एक पूरा का पूरा पूरा पैटर्न है जहां पे शिकायते उनको मिली कि वहां पे सही धंकी खबरे नहीं जा रही है उस पर उन्ह बिजन्स देखिए कि वो भड़काने की कोशिश कर रहे हैं दो समुदायों में अरे भाई बिरेन जी आप अपने स्टेट को समालिये पहले आप देखिए कि आपके स्टेट में आपके लोग क्या कर रहे हैं तीन मई से आपका मनिपूर जल रहा है वहां पर F.I.R. और आप रात रात एक शव को जला देते हैं और उसके बाद जो मीडिया अपना काम कर रही होती है उसको टार्गेट करते हैं स्वर्गिये पत्रकार पवन जैसवाल सिर्फ मिड़े मिल स्कीम्स में कमियों की बात कर रहे थे उनको किस तरह से टार्गेट किया जाता है आपको य मनिपूर के जो चीफ मिनिस्टर ने बोला वहां पे इस टीम के खिलाब उसमें यह कहा कि अन्ती स्टेबिस्मेंट हैं यह लोग और साथ में कहा एंटी नेश्नल है थो मैं कहता हूं कि पत्रकार को इंटी स्टेबिस्मेंट होना यह तो सर्ट्पिकेट है आज के दोर में ज इसमें तो एंटी स्टेबलिस्मेंट होना बहुत बड़ी एक तरह से प्रशन सा है लेकिन एंटी नेशनल एक चीफ मिनिस्टर कहा रहा है किसको भारत भूशन जो दो अख़बारों के भारत के डीटर रह चुके हैं तुसान टाइम्स और टेलिग्राफ संजे कपूर हार्ड उसके डीटर रह चुके हैं और उनके पिता बहुत बड़े पत्रकार थे इस देश के सीमा गुआ ये भी टेलिग्राफ और टीवाई दोनों में टाइम्स में भी आई तिंक रही हैं सीमा मुस्तफा देश के सभी प्रमुख अख़बारों में च्छपती रही हैं टेलिग्र आए इंसा का शिकार होते हुए देख रहा हैं बहुत त्वरे तादूर से प्रक्रेक ने आपकी जानकारी और बढ़ा दों कि आपने योगी जी का नाम लिया अभिसार योगी जी ने और उनके सरकार ने अभी एक पत्रकार के खिलाफ 420 का मामला दर्श किया है क्योंकि उन होने फोन किया शिक्षा भी बाग को और मैं ये भी बता दूं कि वेस्टरन यूपी में एक व्यक्ती एक पत्रकार सिर्फ मंत्री जो थी योगी सरकार में उनसे सवाल पूछ रहे थे कैमरी पर उन्हें गिरफतार करवा लिया गया मुझे बहुत त्वरित आपसे प्रतिक् कि मीडिया का एक सेक्षन जिसको आप नियूस पूटल कहते हैं वेब साइट कहते हैं या यूट्यूब चैनल कहते हैं जो फ्रिलांस हैं आम तोर पे यही लोग देश का मीडिया बन गया है आज की तारीक में और इसी की वजह सबसे बड़े भाजन सबसे ज्यादा शिकार स अपसे ज्यादा निशाने पर यही लोग हैं और यह पूरे देश में चलेगा खासकर यहां पर किंद्र सरकार समझ रही है कि अभी सार मेरा तो साफ मानना है कि जो पत्रकार 2014 से लेकर अभी तक डरे नहीं बिके नहीं और लंबलेट नहीं हुए वो पत्रकार निशाने पर ह हैं और ऑडिटर्स गिल पर जो हमला है वो साथ बता रहा है कि इस तरह की institution को भी जिस तरह से बाकी लोगतंत्र के institution को खतम किया है उस तरह से पत्रकाร था कि चोटे वोटे institution से उनको भी खतम करने पर मोधी सरकार उतारू है जो बहुत चिंता का विशे है बहुत बहुत शुक्रिया भाशा और उर्मिलेश आप दोनों का इंडिया की बात में बस इतना ही अभिसार शेर्मा को दीजे जासत नमस्कार